आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार से एक्साइटमेंट है लस्जी के क्यार में भिडन नामने सामने होंगे धाकड खिलाडी आई पील का तरपनवा मुकाबला शनिवार के दूसरे मुकाबले में लखनव सूपर जाइंट्स और कोलकाता नाइट्स राइडर्स एक दूसरे से भिडने को तयार हैं दोनों के जीत कर दूसरे पायदान पर है वहीं कोलकाता नाइट राइडर दस में से च्वार मुकाबले जीत कर आठवे पायदान पर काबिज है दोनों ही टीमों में धुरंधरों की भरमार हैं जोहां एक तरफ लखनव के नवाबों की टीम में केल राहुल, मनीश पांडे और जैसे खिलाडी है तो ही कोलकाता की टोली में शेय सायर, निटी, शुराडा और अजिंग के रहाडे जैसे दिगज मौजूद है आईपिल के मैदान में इस सीजन पहली बार उतरी लखनव सूपर जाइंट्स काफी अच्छा प्रदर्शन कर रही है दिल्ली कैपिटल्स के अक्ष्य हासिल करने में नाकाम्याब रही है वही राजस्थान रोयल के खिलाफ अपने पिछले मुकाबले में कॉलकाता को भी जीत हासिल हुई पहले बल्ले बाज़ी करते हुए राजस्थान की टीम ने 152 रनों का स्कोर खड़ा किया जिसके बाद कोलकाता की टीम ने IPL 2022 के बावर्वी मुकाबले में राजस्थान, रोयल्स और पंचाब किंग से एक दूसरे से भिरने को तयार है दोनों के भीच मुकाबला मुंबई के वानखेडे स्टेडियम में खेला जोएगा दूरंदरों से भरी इन टीमों को मैदान में देखने के लिए फेंस काफी एक्साइटेड है IPL में PBKSRR का महा मुकाबला वानखेडे स्टेडियम में भिड़न विकेट के मैदान में कडी तककर शनिवार के पहले मुकाबले में राजस्थान रोयल्स और पंजाब किंग्स एक दूसरे के आमने सामने होंगे दोनों के बीच ये मुकाबला मुंबई के वानखेडे स्टेडियम में खेला जाएगा अगर पॉइंस टेबल की बात करें तो राजस्थान रोयल्स अपने 10 में से 6 मुकाबले जीत कर 3 पायदान पर है वही पंजाब किंग्स 10 में से 5 मुकाबले जीत कर 7 पायदान पर काबिज है दोनों ही टीमों में धुरंधरों की भरमार है जहाँ एक तरफ राजस्थान की टीम में संजू सैंसन, जौस बटलर और देवदत पडिकल जैसे खिलाडी है तो वही पंजाब किंग्स में मयंक अगरवाल, शिकर धवन और कगीसो रबाड़ा जैसे दिगज मुझूद है कोलकाता नाइट ट्राइडर्स के खिलाफ अपने पिछले मुकाबले में राजस्थान की टीम को साथ विकेट की हार मिली पहले बले बाज़ी करते हुए राजस्थान की टीम ने 152 रनों का स्कोर खड़ा किया जिसके बाद कोलकाता की टीम ने अपने 19 वे ओवर में ही जीत हासल कर ली वहें गुझौद के खिलाफ अपने पिछले मुकाबले में पंजौब केंग स्कोर विकेट की जीत मिली पहले बले बाज़ी करते हुए गुझौद की टीम ने 143 रनों का स्कोर खड़ा किया जिसके बाद पंजौब की टीम ने शिकरधवन की शांदार पारी के दम पर अपने 15 वे ओवर में ही जीत हासल कर ली दोनों टीमों में धुरंदर इस मुकाबले में एक दूसरे से भिड़ने को पूरी तहरा से तयार है अब फैन्स को इस बात का इंतजार है कि कौन सी टीम इस मुकाबले को अपने नाम करने में कामियाब हो पाती है Sportdex Prime TV Sportdex की रिपोर्ट में इतना ही देश दुनिया की तमाम ताजो तरीन खबरों के लिए देखते रही है Prime TV आप देख रहे है Prime TV सच साहस सरोकार क्ल आप देखते है क्ल आप देखते है